आज हम जानेंगे आत्मा के साथ हमेशा चिपके रहने वाले उस एक शरीर के बारे में जिसकी चर्चा प्राय नहीं होती। ये शरीर हमेशा आत्मा के साथ मौजूद रहता है, एक योनि से दूसरी योनि में जाते समय। इस शरीर के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, तो जानते हैं उस शरीर के बारे में और उसका नाम है Tejas sharir. आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। हम सब शरीरधारी हैं। शरीर दो प्रकार के हैं, स्थूल और सूक्ष्म। अस्थि चर्ममय शरीर स्थूल है, Tejas sharir सूक्ष्म है और कर्म शरीर अति सूक्ष्म है। हमारे पाचन सक्रियता और तेजस्विता का मूल Tejas sharir है। वो पूरे स्थूल शरीर में व्याप्त रहता है, दीप्ति और तेजस्विता उत्पन्न करता है। विद्युत, प्रकाश और ताप, ये तीनों शक्तियाँ उसमें विद्यमान है। शरीर में दो प्रकार की विद्युत है, घर्षणिक और धारावाही या मानसिक। घर्षणिक विद्युत का उत्पादन शरीर करता है और धारावाही विद्युत का उत्पादन मस्तिष्क करता है। मस्तिष्कीय विद्युत धारा स्नायु मंडल में संचरित रहती है। वो ज्ञान तंतुओं के द्वारा मस्तिष्क तक सूचना पहुंचाती है और उससे मिले निर्देशों का शारीरिक अवयवों द्वारा क्रियान्वयन होता है। इसका मूल हेतु Tejas sharir है। ये शरीर प्राणी मात्र के साथ निरंतर रहता है। एक प्राणी मृत्यु के उपरांत दूसरे जन्म में जाता है, उस समय अंतराल गति में भी Tejas sharir उसके साथ रहता है। कर्म शरीर सब शरीरों का मूल है, उसके बाद दूसरा स्थान Tejas sharir का है। ये सूक्ष्म पुद्गलों से निर्मित होता है, इसलिए चर्म चक्षु या इन आँखों से दिखाई नहीं देता। ये स्वाभाविक भी होता है और तपस्या के द्वारा उपलब्ध भी होता है। ये तप द्वारा उपलब्ध Tejas sharir ही तेजोलेश्या है। इसे तेजोलब्धि भी कहा जाता है। स्वाभाविक Tejas sharir सब प्राणियों में होता है। तपस्या से उपलब्ध होने वाला Tejas sharir सब में नहीं होता, वो तपस्या से उपलब्ध होता है। इसका तात्पर्य ये है कि तपस्या से Tejas sharir की क्षमता बढ़ जाती है। स्वाभाविक Tejas sharir स्थूल शरीर से बाहर नहीं निकलता। तप जनित Tejas sharir शरीर के बाहर निकल सकता है। उसमें अनुग्रह और निग्रह की शक्ति होती है। उसके बाहर निकलने की प्रक्रिया का नाम तेजस समुद्घात है।
जब वो किसी पर अनुग्रह करने के लिए बाहर निकलती है तब उसका वर्ण हंस की भांति सफ़ेद होता है। वो तपस्वी के दाएं कंधे से निकलती है। उसकी आकृति सौम्य होती है। वो लक्ष्य का हित साधन करके यानी रोग आदि का उपशमन करके फिर अपने मूल शरीर में प्रविष्ट हो जाता है। जब वो किसी का निग्रह करने के लिए बाहर निकलता है तब उसका वर्ण सिंदूर जैसा लाल होता है। वो तपस्वी के बाएं कंधे से निकलता है और उसकी आकृति रौद्र होती है। वो लक्ष्य का विनाश करके, दाह करके, जलाकर फिर अपने मूल शरीर में प्रविष्ट हो जाता है। अनुग्रह करने वाली तेजोलेश्या को शीत और निग्रह करने वाली तेजोलेश्या को उष्ण कहा जाता है। शीतल तेजोलेश्या उष्ण तेजोलेश्या के प्रहार को निष्फल बना देती है। तेजोलेश्या अनुपयोग काल में संक्षिप्त और उपयोग काल में विपुल हो जाती है। विपुल अवस्था में वो सूर्य बिंब के समान दुर्दश होती है। वो इतनी चकाचौंध पैदा करती है कि मनुष्य उसे खुली आंखों से देख नहीं सकता। तेजोलेश्या का प्रयोग करने वाला अपनी तेजस शक्ति को बाहर निकालता है तब वो महाज्वाला के रूप में विकराल हो जाती है। Tejas sharir हमारे समूचे स्थूल शरीर में रहता है, फिर भी उसके दो विशेष केंद्र है, मस्तिष्क और नाभि का पृष्ठ भाग। मन और शरीर के बीच सबसे बड़ा संबंध और सेतु मस्तिष्क है। नाभि के पृष्ठ भाग में खाए हुए आहार का प्राण के रूप में परिवर्तन होता है, इसलिए शारीरिक दृष्टि से मस्तिष्क और नाभि का पृष्ठ भाग ये दोनों तेजोलेश्या के महत्वपूर्ण केंद्र बन जाते हैं। तेजोलेश्या एक शक्ति है। तेजोलेश्या के विकास का कोई एक ही स्रोत नहीं है, उसका विकास अनेक स्रोतों से किया जा सकता है। संयम, ध्यान, वैराग्य, भक्ति, उपासना, तपस्या आदि आदि उसके विकास के स्रोत है। इन विकास स्रोतों की पूरी जानकारी कहीं भी उपलब्ध नहीं होती। ये जानकारी मौलिक रूप में आचार्य शिष्य को स्वयं देते थे। भगवान महावीर के कुशिष्य गौशालक ने भगवान से पूछा कि भगवान, तेजोलेश्या का विकास कैसे हो सकता है?
bhagwanmahaveer ने इसके उत्तर में उसे तेजोलेश्या के एक विकास स्रोत का ज्ञान कराया। उन्होंने कहा कि जो साधक निरंतर दो दो उपवास करता है, पारने के दिन मुट्ठी भर उड़द या मूंग खाता है और एक चुल्लू पानी पीता है, भुजाओं को ऊपर करके सूर्य की आतापना लेता है, वो छः महीने के भीतर ही तेजोलेश्या को विकसित कर लेता है। तेजोलेश्या के तीन विकास स्रोत हैं। आतापना यानी सूर्य के ताप को सहना, शांति क्षमा यानी समर्थ होते हुए भी क्रोध निग्रहपूर्वक अप्रिय व्यवहार को सहन करना, तीसरा है जल रहित तपस्या करना। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी tejas sharir की। ये वो शरीर है जो आत्मा के साथ हमेशा जुड़ा हुआ ही रहता है जब तक कि आत्मा कर्म बंधनों से सर्वथा मुक्त नहीं हो जाती। आज का प्रश्न है कि एक व्यक्ति के एक समय में कितने ज़्यादा से ज़्यादा शरीर हो सकते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।